Hello guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ये होम मेड face pack. जैसे कि गर्मियाँ आ रही हैं तो मैंने उसके लिए ये face pack तैयार किया है। और मैं उससे पहले आपसे एक बात कहना चाहती हूँ कि अगर मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साइड में बेल आइकन प्रेस कर दो ताकि फ्यूचर में मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। और मैं आपके लिए ऐसे ही प्यारे प्यारे अच्छे अच्छे face packs, skin care, makeup tutorials लाती रहूँगी। जैसे आप कमेंट करोगे मैं वैसे ही आपके लिए वीडियोस बनाती रहूँगी। सो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो ये मैं पहले मैंने malai जो थी उसको मैंने अच्छे से फेंट लिया था कि बिल्कुल वो क्रीम के तरीके हो जाए। और फर्स्ट इंग्रेडिएंट्स था हमारा malai, ठीक है। सेकंड है ये आटा। आटे को मैंने उसमें मिलाया, जितनी आपकी malai है उसी के हिसाब से आपने अपना आटा मिलाना है, ओके। आ, आटा मिला लिया अच्छे से, हमें पेस्ट बना लेना है। गेहूं के आटे में विटामिन, फाइबर के अलावा ऐसे बहुत से तत्व होते हैं जो हमारी स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं, इसलिए मैंने आज गेहूं के आटे का बताया है। और ये मैं अपना स्किन साफ़ कर रही थी एक गीले नैपकिन से, क्योंकि हमने फेस वॉश नहीं करना है। और मेरे को इसको बहुत लगाने के बाद बहुत अच्छा लगा, क्योंकि मुझे इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा लगा। फिर मैं इसको ऐसे देखिए, ये ऐसा कुछ जैसे उपटन होता है ना, उपटन, ये वैसी इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। और अगर आप malai अपने फेस में रोज़ाना लगाते हो ना, तो आपका जो फेस में दाग धब्बे हैं ना और काले काले से जो हो जाते हैं स्पॉट्स, उसको ये क्लियर करने में आपकी हेल्प करता है। सो malai आपने लगानी चाहिए। और हमारी दादी जो थी वो भी कहती थी कि, मेरी मम्मी बताती है कि हमारी दादी कहती थी कि रात में सोने से पहले हमें malai लगानी चाहिए, जो कि मैं लगाती हूँ तो मुझे बहुत सारा मतलब मुझे बहुत असर दिखता है, इसलिए मैंने आज आप लोगों के साथ शेयर किया है। I hope आपको गाइज़ अच्छा लगेगा। फिर मैंने अपना face pack ये लगा लिया है। अब वही जो मेरा वेट वाला नैपकिन था उससे मैंने अपना पूरा हाथ क्लीन कर दिया। अब मेरा ये सूख चुका है। अब मैं इसको वॉश कराऊंगी नॉर्मल वाटर से। आपने कुछ भी अपने फेस में लगाना नहीं है, मतलब कोई भी फेस वॉश वगैरह। और वही जो नैपकिन था ना हमारा, उसी से हमने पहले इसको पोंछना है, क्योंकि malai लगाने के बाद स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली ऑयली सी हो जाती है, इसलिए आपने पहले इससे पोंछ लेना है।
फिर आप रिज़ल्ट खुद ही देख लेंगे। और जो भी हमारे बालों वगैरह में लग जाता है। और हाँ, मैं आपको एक बात बता दूँ, अपनी टी शर्ट पुरानी ही पहनिएगा। फिर ये है डर्मडॉक का हाइड्रा बूस्ट फेस वॉश और ये भी पर्पल डॉट कॉम पे अवेलेबल है। आप लेना चाहते हो आप ले लो। अगर आपके फेस में बहुत दाग धब्बे हैं और पिंपल्स हैं, पिंपल प्रोन स्किन है, तो आप ये डर्मडॉक का फेस वॉश यूज़ कर सकते हो। नहीं तो आप ऐसा कोई भी फेस वॉश यूज़ कर सकते हो जिसमें सैलिसिलिक एसिड हो, क्योंकि सैलिसिलिक एसिड आपके अगर पिंपल्स हैं सो आपने सैलिसिलिक एसिड वाले ही फेस वॉश यूज़ करने चाहिए। मुझे ये बहुत अच्छा लगता है क्योंकि इसमें सैलिसिलिक एसिड है। मेरे जब पिंपल्स वगैरह आते हैं ना, सो मैं हमेशा यही वाला यूज़ करती हूँ। जैसे मेरे थोड़े बहुत पिंपल्स हो गए हैं अभी, अभी दिख नहीं रहे क्योंकि वो बहुत कम भी हो गए हैं, तो इसलिए मैं यही वाला यूज़ कर रही हूँ। बाकी तो गुड वाइब्स भी बेस्ट है। फिर मैं अपना फेस वॉश कर आई अच्छे से, फिर मैं अपना फेस ऐसे पोंछ रही हूँ और आप रिज़ल्ट खुद देख लीजिए। रिज़ल्ट आपके सामने है। वो येलो येलो इसलिए आ रहा है क्योंकि मैं धूप में बैठ गई थी, मतलब धूप के सामने बैठी थी, इसलिए पता नहीं आज मैं यहाँ बैठ गई, मुझे नहीं पता था ऐसा आएगा। सो गाइस, I hope आपको अच्छा लगा होगा वीडियो। और सच में ये वीडियो मैंने दिल से शूट की है और आपको पसंद आएगी तो मुझे पसंद आएगी, अगर आपको नहीं पसंद आएगी तो मुझे भी नहीं पसंद आएगी। स्किन देखिए कितनी ज़्यादा सॉफ्ट लग रही थी, क्लियर लग रही थी। नेक्स्ट वीडियो में डार्क सर्कल्स के ऊपर लेके आऊँगी। और आप भी मुझे कमेंट डाउन किया करो कि आपको क्या चाहिए, कैसी वीडियो चाहिए, तो मैं वैसी ही आपके लिए बनाऊँगी। सो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना, कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको face pack कैसा लगा। सिर्फ टू इंग्रेडिएंट्स जो हर घर में अवेलेबल होते हैं। सो, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। आप भी ट्राई करना, मेरे को बताना आपको कैसा लगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में।